पाकिस्तान को नया कश्मीर पसंद नहीं पाकिस्तान को कश्मीर में बदलाओ मन्जूर नहीं पाकिस्तान को कश्मीर में बदलाओ पर चर्चा करना भी गवारा नहीं नवस्कार मैं हो दिपिका और आप देख रहे हैं देश का भरोसे मंडेस्टा ल्यूज चैनल वी के न्यूज ये हम नहीं कह रहे हैं ये तस्वीरे हैं वाशिंग्टन की दरसल पाकिस्तान को अपनी इंटरनेशनल बेज़िती करवाने की आदत पड़ गई है जब तक वो पूरी दुनिया के सामने अपनी थूथू न करवाले तब तक उसे मजा ही नहीं आता इसलिए एक बाफ फिर उसने अपनी हरकस से खुद को शेमसार कर लिया है बता दे कि अमेरिका में वाशिंग्टन डी सी के नेशनल प्रेस क्लब में कश्मीर में बदलाओ पर चर्चा हो रही थी तब ही कुछ पाकिस्तानी समर्थक वहां पहुँच गए और हंगामा करने लगे नेशनल प्रेस क्लब में कश्मीर में बदलाओं पर चर्चा हो रही थी लेकिन तभी नापाक मनसूबे लिए कुछ पाकस्तानी समर्थक वहाँ पहुचे और हंगामा शुरू कर दिया हलाकि आयोजिको ने फिर हंगामा कर रहे पाकस्तानीयों को बाहर निकाल दिया ये तो आपको पता है कि पाकस्तान तिलमलाया हुआ है वो कश्मीर से अरुशेत 370 हटने के बाद से वहाँ हुए बदलाओं को पचान ही पारा जिस घाटी में आतंक था अज वहाँ विकास हो रहा है शांती है इसे पाकस्तान अकसर कश्मीर को मुद्दा बनाकर भारत के खिलाब जहर उगलता रहता है कश्मीर में विकास हो रहा है आतंकियों का सफाया हो चुका है कश्मीर का युवा एजुकेशन हासल कर रहा है यही पाकस्तान से बरदाश नहीं हो पारा मैं पाकस्तान के कबजे वाले कश्मीर तो क्या पूरे पाकस्तान में हालाद बस से बत्तर है पूरा पाकस्तान गंभीर आर्थिक संकर से जूज रहा है फिर भी वो अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहा तब ही वो अंतराश्टी मंच पर भी होहला मचाने पहुच जाता है पाकिस्तानी सवर्थों के हंगामा करते समय भी भारत ने बेहद शान तरीके से जवाब दिया लेकिन हर जगा मूँ की खाने पर आमादा पाकिस्तान फिर भी बाज नहीं आया उसके बाद आयो जग ने पाकिस्तानियों को कहा कि थैंक यू थैंक यू इश्वर आपका भला करें आज यहां बैठे हर इंसान ने आपका असली चहरा देख लिया विके नूस राष्ट के नाम